प्रशान्त विहर्ज लेके भारतिय योग संस्थान के केंदर पर एक विशेश सत्र का आयूजन किया गया जिसमें बड़ी संख्या में योग साधक मौसूर रहे है इनमें महिलाएं बोजुर्ग और युवा भी मुख्य रुप से दिखाए गया इस सत्र में मुख्य अत्रिक के तोर पार भारतिय योग संस्थान के अखिल भारतिय अध्यक्ष देश राज जी खुद लोगों के बीच पहुंचे और उन्होंने योग के महत्र को बताया साथ ही उन्होंने योग को लेकर लोगों से चल्चा भी अखिल भारतिय अध्यक्ष देश राज ने व्रिक्षा देकर लोगों को मानसिक, शारिरिक और आध्यात्मिक रूप से विक्सित कर रहा है और उन्हें अच्छा जीवन जीने की रहा पर आगे लेकर जा रहा है ताति उन्हें बताया कि भारतिय योग संस्थान का ये विश्वास है कि जब भारतिय संस्किति का संदक्षन और संवर् से पूरे भारत वरस में भिन-भिन शहरों में, गाओं में, कस्वों में, योग के केंदर खोल करके, खुरोडों लोगों को प्रती दिन, योग की शिक्षा केवल थियोरी के रूप में नहीं, वहवारी के रूप में करवा करके, उनको शारिरिक, मानसिक और आध्यात्मिक पक्स उनका विक्सित करते हैं, उनको एक अच्छा जीवन जीने की रहा पर ले करके जा रहा है, भारतिय योग संस्तान का ये विश्वास है, कि जब तक भारतिय संस्कृति का सनक्षन और समर्धन नहीं होगा, तब तक कुछ भी संभव नहीं, और योग के दुवारा ही ये स हम भव है, हम हर तरह से स्वस्त रहते हैं, जहां तक पोदार उपन की बात है, योग, ईश्वर और प्रकृति, ये तीनों एक दूसरे के प्राइवास है, योग प्रकृति के साथ जोडता है हमारे को, और वहीं इश्वर के साथ जोडता है, यही कारण है कि भारतिय योग स संस्तान के केंद्र घरों में नहीं चटों के नीचे नहीं सुबह पार्कों में चलते हैं क्योंकि जहां पर्चुर मात्रा में हमें ऑक्सीजन भी मिलती है हमारा स्वास्ता भी अच्छा उरता है और साथ में आसन प्रणायम भ्यान करते हैं हम अपने आपको तो स्वास्त करते करते हैं और आसपास में घूंगने वाले वहा भी इस वातावर्ण से इस इन्वाइन्मेंट से परभावित हो करके हमारे साथ जूड़ते हैं और इस तरह योग के परचार परसार करने में सर्फान को भी मदद मिलके और समाद भी अच्छा बनता है हम आसनों का अभिहास करते हमारा निसकासन सहल बनता है हमारी मासपेशियों का चैप चैप बढ़िया बनता है हमारा सनायू तंत्र बढ़िया बनता है और सबसे बढ़िया बात कि हमारी परतिरोधक परनाली सक्षम बनती है जब हमारी परतिरोधक परनाली सक्षम बनेगी तो बिमारियों से लड़ने